हेलो एवरीवन, आप लोगों ने यूनाइटेड नेशन security council के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, राइट? united nations के छः ऑर्गन्स में से सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन united nations का security council है। इनका मेन पर्पस जो होता है वो होता है इंश्योर करना इंटरनेशनल लेवल पे पीस एंड सिक्योरिटी, और पीस कीपिंग ऑपरेशंस ये करते हैं इसके लिए, या मिलिट्री एक्शन लेना हुआ या फिर इंटरनेशनल सैंक्शन लगाने हुए, इस टाइप के टैक्टिक्स ये यूज़ करते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात आपको पता होना चाहिए कि जो यहाँ पे यूनाइटेड नेशन security council में अगर कोई रिजोल्यूशन पास हो जाता है तो बाइंडिंग होता है for each and every nation country, for each and every country के लिए, ओके। और, अ, लगभग पूरी दुनिया ही इसका पार्ट है। आइए इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी जान लेते हैं। तो united nations में टोटल पंद्रह कंट्रीज़ होती हैं, I mean to say about security council, जहाँ पे पांच परमानेंट है जो जिनका वीटो पावर होता है, और दस नॉन परमानेंट है जो various part of the world से सेलेक्ट होते हैं for the tenure of two years. Okay, India भी इस time United Nation Security Council का एक मेंबर है, बट नॉन परमानेंट मेंबर है। और अगस्त मंथ के लिए सबसे ग्रैंड न्यूज़ ये है हमारे लिए कि आपको पता ही, अ, जो प्रेसिडेंसी के लिए india को सेलेक्ट किया गया है फॉर अगस्त मंथ। और हाँ, ये मंथली बेसिस पर रोटेट होती रहती है प्रेसिडेंसी, और इस बार india का टर्न आया है। और इस बार शायद हिस्ट्री भी क्रिएट होने वाले, क्योंकि india के जो पीएम मोदी हैं ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर होंगे india के जो, जो security council में प्रेसिडेंसी को एड्रेस कर रहे होंगे, right. So it's a great movement. Apart from that हमारे एजेंडाज भी हैं इस इंपॉर्टेंट, जो कि हैं peace keeping, maritime security and counter terrorism, जिनके ऊपर हम इस मंथ में बहुत ज़्यादा वर्क करने वाले हैं। इनके ऊपर हो सकता है कोई रेजोल्यूशन भी हम पास करवाएं। सो आई होप आप लोगों को इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी होगी। Thank you so much for watching this video. And yes, जाते जाते एक क्वेश्चन, क्या आपको आप बता सकते हैं बाकी पांच ऑर्गन्स कौन कौन से united nations के?